हेलो एवरीवन, पिछली क्लास में Digital electronics के पार्ट वन को बताया था, जिसमें मैंने आपको नंबर सिस्टम्स के बारे में बताया था कि Decimal नंबर क्या होता है, binary, हेक्साडेसिमल और ऑक्टल नंबर क्या होते हैं, इनके बेस क्या होते हैं और इनमें कितने कितने अंकों का समावेश होता है। उसके साथ digital और Analogue मीटर के बारे में बताया था। और आज की क्लास में Digital electronics के पार्ट टू के अंतर्गत हम कन्वर्जन ऑफ number सिस्टम्स, यानी कन्वर्जन मतलब इसको दशमलव को binary में या binary को दशमलव में किस प्रकार परिवर्तित करते हैं, इसके बारे में देखेंगे। तो आज की क्लास स्टार्ट करते हैं कन्वर्जन ऑफ number system. सबसे पहला है इसमें कन्वर्जन के अंदर Decimal टू Binary, यानी दशमलव को binary में परिवर्तित करना। तो इसके लिए कुछ रूल्स होते हैं, उसको हम देखते हैं। किसी दशमलव संख्या को binary संख्या में परिवर्तित करने के लिए या बदलने के लिए उसे दो से विभाजित करते हैं। प्राप्त शेषफल एक अथवा जीरो लिख देते हैं। भागफल में फिर दो का भाग देकर के शेषफल एक और जीरो लिख देते हैं और ऐसा तब तक करते रहते हैं जब तक कि भागफल के स्थान पर हमको जीरो प्राप्त नहीं हो जाता है। उसके बाद अंतिम शेषफल एक से शुरू करते हुए सभी शेषफल के अंकों एक या जीरो को लिख देते हैं। यानी यदि Decimal को binary में कन्वर्ट करना है, यदि आप उसको binary में कन्वर्ट कर रहे हैं, जिसमें कन्वर्ट कर रहे हैं उसके जो बेस होता है उसमें से उसका अपन संख्या में दी हुई संख्या में उसका अपन भाग दे देते हैं और जो राशि हमको प्राप्त होती रहती है उसमें आगे से आगे दो का भाग देते रहते हैं और ये जब तक करते रहते हैं जब तक हमको लास्ट के अंदर जीरो प्राप्त नहीं हो जाता है। अब इसको एग्जाम्पल के द्वारा देखते हैं। जैसे आपको दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर वन, पच्चीस, इसका आधार आपको दिया हुआ है दस, इसको x यानी इसको x का बेस दे रखा है आपको दो, यानी कोई भी एक Decimal संख्या दे रखी है उसको उसका बेस दो दे के आपको पता करना है कि इसको binary के अंदर कन्वर्ट करना है। दस का मतलब Decimal, जिसका आधार दस होता है उसे Decimal कहते हैं और जिसका आधार दो होगा उसे binary कहते हैं। इसका मतलब यह Decimal से binary के अंदर कन्वर्जन है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। यहाँ पे लिखा दो, binary में कन्वर्ट करना है तो दो से उसको भाग देते हैं और यहाँ पे जो संख्या दी, जैसे यहाँ पे क्वेश्चन में आपको पच्चीस दिया हुआ है तो पच्चीस लिख दिया और आर, आर का मतलब क्या होता है, रिमाइंडर यानी शेषफल।
अब 25 को 2 से डिवाइड किया, डिवाइड का मतलब भाग, 25 में 2 का भाग दिया तो 25 में 2 का भाग दिया तो कितना मिल गया अपने को, दो एकम दो और दो दूनी चार, पीछे कितना बच गया, एक इसका शेष बच गया, शेषफल यानी उसको बोलेंगे रिमाइंडर। तो जो शेष बचा उसको उसके सामने लिख दिया। वापस अब इसको मैं 2 का डिवाइड किया तो 6 मिला, रिमाइंडर इसका कुछ भी नहीं बचा तो सामने 0 लिख दिया। फिर 2 का भाग दिया, तीन, तीन बार गया, रिमाइंडर इसका कुछ भी नहीं बचा, सामने इसको 0 लिख दिया। फिर 2 में इसका भाग दिया, दो एकम दो, एक लिख दिया और रिमाइंडर कितना बच गया, एक बच गया तो एक को उसके सामने लिख दिया। अब 2 में एक का भाग नहीं जाएगा तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, 0। उसके बाद क्या करना है आपको, ये जो एक में जो लास्ट आपको प्राप्त हुआ है इसका भाग शेष भागफल, उसको अपन सबसे नीचे की तरफ लिख देंगे और इसको जब पढ़ेंगे तो इसको हमेशा नीचे से ऊपर की तरफ यानी बॉटम से टॉप की तरफ इसको पढ़ेंगे तो इसका मान हो जाएगा one one zero zero one, यानी 25 संख्या जो Decimal में दे रखी है इसका Binary में इसका मान अपने को मिलेगा one one zero zero one. इसका, इसका क्वेश्चन नंबर 2 एक बार फिर देखते हैं अपन। एक सौ चौवालीस का बेस 10, उसको आपको Binary में कन्वर्ट करना है। सेम वो का वो प्रोसेस है, एग्जाम्पल ये दूसरा दिया है। एक सौ चौवालीस को 2 से डिवाइड किया तो कितनी बार गया इसका, 72 बार इसका पूरा इसका भाग गया और रिमाइंडर क्या बचा, 0 बचा। फिर इसको 2 में भाग दिया, 36 मिला, इसका रिमाइंडर 0। फिर 2 से भाग दिया 18, रिमाइंडर 0। फिर 2 में इसका भाग दिया 9, रिमाइंडर 0। फिर 2 में इसका भाग दिया तो 2 चौक 8 और रिमाइंडर कितना बच गया इसका 1, तो 1 को इसके सामने लिख दिया। फिर 2 में इसका भाग दिया तो कितना बच गया, 2 दूनी 4 और रिमाइंडर कुछ भी नहीं बचा तो इसको 0। फिर 2 में 2 का भाग दिया, कितनी बार गया, एक बार गया, रिमाइंडर क्या बचा 0, तो उसके सामने लिख दिया। अब वापस इसमें इसका भाग देंगे 2 का, तो इसमें इसका 2 में 1 का भाग, 1 में मतलब 2 का भाग नहीं दे सकते अपन, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा 0। अब क्या करेंगे, जो लास्ट वाला जो 1 है इसको सबसे नीचे की साइड में अपन लिख देंगे और वापस इसको जो पढ़ने का तरीका होगा वो बॉटम से टॉप यानी नीचे से ऊपर की तरफ इसको पढ़ेंगे। तो एक सौ चौवालीस जो अपने को Decimal में दे रखा है इसका Binary के अंदर इसकी जो वैल्यू हमको मिलेगी वो हमको प्राप्त हो जाएगी one zero zero one zero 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 zero. इस प्रकार जो एक सौ चौवालीस आपको Decimal में संख्या दे रखी है उसमें उसकी Binary की वैल्यू ये प्राप्त होगी।
अब वापस एग्जाम्पल नंबर तीन, क्वेश्चन वो का वो है आपका पच्चीस दस Decimal संख्या है, उसको binary में कन्वर्ट करना है। तो इसकी एक सेकंड मेथड है, एक ट्रिक के रूप में मैं आपको बताती हूँ। Binary के अंदर हमेशा क्या होता है, दो की घात ज़ीरो होती है वो एक होती है, दो की घात एक दो के बराबर, दो की घात दो होती है वो चार के बराबर होती है, दो की घात तीन यानी आठ, दो की घात चार यानी सोलह और दो की घात पाँच यानी बत्तीस। अब इसको पच्चीस आपको Decimal संख्या दे रखी है, उसको binary के अंदर इसकी वैल्यू आपको निकालने के एक सिंपल ट्रिक वापस देखते हैं। पहले हम क्या लिखेंगे कि ये अपन लिख देंगे कि जैसे एक, एक का डबल दो, दो का डबल चार, चार का डबल आठ, आठ का डबल सोलह और सोलह का डबल बत्तीस। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया ये एक, एक का डबल दो, दो का डबल चार, चार का डबल आठ और आठ का डबल सोलह। सोलह मैंने यहाँ तक इसलिए लिखा है क्योंकि अपनी जो संख्या है वह पच्चीस है, ये बत्तीस से क्या है, कम है, तो सोलह तक मैंने इसकी वैल्यू को लिख दी। अब कौन सी संख्याओं को जोड़ने पर हमको पच्चीस की वैल्यू, पच्चीस अंक हमको मिलता है, उसको अपन देखेंगे। जैसे सोलह और आठ कितने होते हैं, चौबीस, और चौबीस में एक जोड़ेंगे तो क्या होगा, पच्चीस। तो जिस जिस संख्या को हमने काम में लिया है उसके नीचे अपन वन वन लिख देंगे। सोलह को लिया काम में तो इसके नीचे अपन ने एक लिख दिया, एक मैंने आठ को काम में लिया है इसके नीचे एक लिख दिया, चार और दो को मैंने काम में नहीं लिया है तो इस, इनके नीचे क्या आ जाएगा, ज़ीरो ज़ीरो आ जाएगा, और एक को मैंने काम में लिया है तो इसके नीचे एक आ जाएगा। तो सोलह और आठ कितने हो गए, चौबीस, चौबीस में एक जोड़ा तो क्या आ गया, पच्चीस। अपने को क्वेश्चन में क्या दे रखा है, पच्चीस। जिस जिस वैल्यू को हमने काम में ली है उनके नीचे एक एक लिख दो और जिसको काम में नहीं लिया है उसके नीचे जीरो जीरो लिख देंगे। तो इसकी वैल्यू क्या मिल गई अपने को, वापस जो मैंने पीछे बताया सेम वो का वो मेथड है। पच्चीस का Decimal संख्या है, इसकी binary में इसकी वैल्यू जाएगी one one zero zero one. अब क्वेश्चन नंबर चार, नौ पॉइंट छः पाँच जो Decimal संख्या है उसको आपको binary में कन्वर्ट करना। तो नौ का वापस वो का वो प्रोसेस जो मैंने अभी आपको बताया कि नौ को दो से डिवाइड किया और यहाँ पे आर का मतलब रिमाइंडर यानी शेषफल लिखते रहेंगे। तो पहले दो के अंदर, नौ के अंदर दो का भाग दिया, कितनी बार गया, चार बार गया, नौ क्योंकि दो चौक आठ, चार बार गया, एक रिमाइंडर बच गया, इसके नीचे लिख दिया। फिर दो का भाग दिया, दो दूनी चार, रिमाइंडर जीरो। फिर दो में दो का भाग दिया, एक बार गया, रिमाइंडर क्या बच गया? ज़ीरो। अब इसके अंदर इसका भाग नहीं जाएगा तो यहाँ पे लिख देंगे अपन ज़ीरो, और जो लास्ट में जो एक बचा है इसको उठा करके अपन इसके नीचे शिफ्ट कर देंगे और वापस इसको पढ़ने के लिए बॉटम से टॉप यानी नीचे से ऊपर की तरफ इसकी वैल्यू को पढ़ेंगे तो इसका नौ का क्या आ जाएगा? वन ज़ीरो ज़ीरो वन। अब ये जो दशमलव वाली संख्या है उसको आपको कैसे हल करना है वो भी मैं आपको बताती हूँ। जैसे दशमलव की आपको संख्या दे रखी है ज़ीरो पॉइंट सिक्स फाइव दे रखा है। अब चेंज किसमें करना है अपने को? Binary के अंदर करना है। जिसमें चेंज करना है उसी संख्या से, उसी के बेस से उसको अपन गुणा कर देंगे। तो ज़ीरो पॉइंट सिक्स फाइव को दो से गुणा किया तो इसका मान हमको मिला एक पॉइंट तीन। क्या मिला आपको? एक पॉइंट तीन मिला। अब इसमें क्या करना है, जो पॉइंट वाली संख्या होगी उसी को दो से गुणा करना है और जो पॉइंट से पहले वाली संख्या होगी उसको हम उसके पास में लिख देंगे। जैसे यहाँ पे हमको मिला एक पॉइंट तीन, तो एक को इधर शिफ्ट कर देंगे, बीच में क्या बच गया आपका? पॉइंट तीन बच गया। अब इसी पॉइंट तीन को वापस दो से गुणा किया तो इसका मान क्या आ गया? ज़ीरो पॉइंट छः। अब इस जीरो को इधर शिफ्ट कर देंगे और पॉइंट छः है इसको वापस दो से गुणा कर देंगे तो पॉइंट छः को वापस दो से गुणा किया तो इसका मान हमको मिल गया एक पॉइंट दो। तो वापस एक को इधर शिफ्ट कर दिया। अब इसमें पॉइंट की संख्या कौन सी होगी? पॉइंट दो। तो पॉइंट दो को वापस दो से गुणा किया तो इसका मान हमको मिला ज़ीरो पॉइंट चार। अब इसके अंदर पॉइंट से पहले वाली संख्या कौन सी है? ज़ीरो। तो इस ज़ीरो को उठा करके अपन इसके पास में लिख दिया। अब पॉइंट पॉइंट के बाद वाली संख्या कौन सी है? चार। तो पॉइंट चार को दो से गुणा कर दिया तो इसका मान हमको मिल गया ज़ीरो पॉइंट आठ। वापस इसको उठा करके ज़ीरो को इधर लग दिया और ये गुणा पाँच अंकों तक ही अपने को करना है। जैसे यहाँ पे मैंने कितनी बार किया है? पाँच बार ही किया है। तो इस प्रक्रिया को पाँच बार ही हमको दोहराना है। जैसे एक, दो, तीन, चार और पाँच। अब क्या करेंगे, ये संख्या हमको प्राप्त हो गई। इसमें हमको क्या करना है कि हमेशा नीचे से ऊपर की तरफ, सॉरी, इसमें क्या होगा, ऊपर से नीचे की तरफ आपको पढ़ना होगा, यानी टॉप से बॉटम की तरफ यह चलेगा। तो टॉप से बॉटम यानी इसको ऊपर से नीचे की तरफ इसको पढ़ेंगे तो इसका मान हो जाएगा one zero one zero zero. तो इस पूरी संख्या का नौ पॉइंट सिक्स फाइव जो Decimal में दे रखी है उसमें इसकी Binary की जो वैल्यू होगी वो आपको मिलेगी one zero zero one point One zero one zero zero. तो ये क्वेश्चंस को आपको खुद को एक बार सॉल्व करोगे तब आपको समझ में आ जाएगा कि यह Decimal को binary में किस प्रकार कन्वर्ट करते हैं, और यदि आपको दशमलव संख्या के अंदर दे तो दशमलव की संख्या को आपको binary के अंदर किस प्रकार कन्वर्ट करोगे। हमेशा कोई भी संख्या होती है Decimal को binary में कन्वर्ट करना होता है तो जिस संख्या में कन्वर्ट करना होता है उसी के बेस का भाग दे के उसकी वैल्यू को प्राप्त करते हैं या गुणा करके उसमें दशमलव संख्या का मान प्राप्त करते हैं। अगला कन्वर्जन है आपका सेकंड कन्वर्जन, binary को Decimal में परिवर्तित करना। अब binary संख्या को Decimal में बदलने के लिए भी कुछ इसके नियम है, उसको देखते हैं। Binary संख्या को binary संख्या को Decimal में बदलने के लिए L S B, L S B की फुल फॉर्म होती है लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट, में बाईं तरफ चलते हुए binary डिजिट के स्थान के अनुरूप उन स्थानों की प्लेस वैल्यू लिखते हैं। डिजिट और प्लेस वैल्यू को आपस में गुणा करते हैं और इन सभी का योग करने पर जो मान प्राप्त होता है वही क्या होगा, उसकी Decimal डिजिट होती है। और binary के अंदर जहाँ पर भी जीरो लिखा हुआ होता है उसका मतलब ऑफ होता है, और जो जहाँ पर भी वन लिखा हुआ होगा उसका मतलब वो क्या होगा, ऑन कंडीशन में होगा। और binary के अंदर मैंने जैसे आपको पहले ही बताया था कि दो की घात जीरो को हमेशा एक लिखा जाएगा और दो की घात एक होती है उसके स्थान पर दो, दो की घात दो क्या होती है चार, दो की घात तीन क्या हो गई दो इंटू दो इंटू दो यानी दो दूनी चार और आठ, दो की घात चार कितना हो गया सोलह, दो की घात पाँच बत्तीस और दो की घात छः कितना होता है चौंसठ। एग्जाम्पल करते हैं, उसके द्वारा आपको ये समझ में आ जाएगा कि binary को Decimal में किस प्रकार परिवर्तित करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, ये आपको एक binary संख्या दे रखी है। Binary के अंदर हमेशा वन जीरो या जीरो वन वाली डिजिट ही आएगी और इसका बेस होगा वो क्या होगा, हमेशा दो होगा। तो ये binary संख्या दे रखी है आपको, उसको Decimal के अंदर यानी दस दे रखा है इसका बेस, यानी इसको आपको Decimal में चेंज करना है। तो पहले अपन ये आपको क्वेश्चन दे रखा है one zero one zero one, ये आपको क्वेश्चन में एक वैल्यू दे रखी है। अब क्या करते हैं, इनकी प्लेस वैल्यू लिख देते हैं और ये हमेशा राइट से लेफ्ट की तरफ इसकी वैल्यू होगी वह लिखेंगे। तो यहाँ से स्टार्ट किया आपने, इसमें देखो लिखा हुआ है बाईं तरफ चलते हुए, बाईं का मतलब लेफ्ट की तरफ चलेंगे अपन, तो यहाँ पे एक इसके नंबर लिख देते हैं, ये एक है, इसको जीरो, इसको एक, इसको दो, इसे तीन और इसको चार इसकी दे देते हैं। इसके क्या देते हैं, इनकी प्लेस वैल्यू लिख देते हैं। अब क्या करेंगे कि इसमें हम binary के अंदर इसको अपने को किसमें, binary को Decimal के अंदर आपको कन्वर्ट करना है। तो क्या करेंगे, हमेशा सबसे पहले ये जो आपको दे रखा है एक, एक को हमेशा दो की घात जीरो से इसको गुणा करना है और आगे से आगे इसकी वैल्यू को अपन बढ़ाते चलेंगे और उनके साथ गुणा करके उनको आपस में जोड़ते रहेंगे। तो सबसे पहला इसको राइट हैंड से स्टार्ट करना है। तो वन इंटू दो की घात जीरो प्लस ये वाला जीरो इंटू दो की घात एक प्लस वापस ये एक इंटू दो की घात दो प्लस ये जीरो आ गया तो जीरो इंटू दो की घात तीन प्लस ये एक है तो एक इंटू दो की घात चार। अब इसको पूरा सॉल्व करना है आपको। दो की घात जीरो किसके बराबर होता है, एक के बराबर होगा। तो यहाँ पे मैं एक लिखूंगी और एक को एक से गुणा करने पर हमेशा हमको क्या मिलेगा, एक ही मिलेगा। अब दो की घात एक किसके बराबर होती है, दो के बराबर होगी और कोई भी संख्या होती है उसको जीरो से गुणा करेंगे तो जीरो ही मिलेगा। तो इसके स्थान पर वापस आपके जीरो आ गया। दो की घात दो क्या होती है, चार के बराबर होती है और चार को वापस एक से गुणा किया तो क्या मिलेगा आपको, चार। वापस दो की घात तीन यानी ये छः के बराबर होगी, दो की घात तीन सॉरी आठ के बराबर होगी और आठ को जीरो से गुणा किया तो क्या मिल गया आपको, जीरो। और दो की घात चार यानी किसके बराबर होगी, वह सोलह के बराबर, और सोलह को एक से गुणा किया तो आपको क्या मिल गया, सोलह। अब क्या करेंगे, इन पूरी जो हमको मान मिले इनको आपस में जोड़ देंगे। तो सोलह प्लस जीरो का कोई मतलब नहीं है, एक जीरो ये और दूसरा जीरो ये, इन दोनों जीरो को आप छोड़ दो तो सोलह प्लस चार प्लस एक, तो सोलह और चार बीस और एक क्या हो गया, इक्कीस। यानी one zero one zero one जो binary में संख्या दे रखी है इसकी Decimal में इसका मान कितना हो जाएगा आपका, इक्कीस होगा। क्या होगा, इक्कीस। क्वेश्चन नंबर इसका दो, वन जीरो वन वन का बेस दो, इसको आपको Decimal में कन्वर्ट करना है। तो क्या करेंगे, देखो वापस ये जो संख्या आपको दे रखी है binary की उसको लिख दो आप वन जीरो वन वन। अब इसकी प्लेसमेंट वैल्यू रख दो, यहाँ से इसको स्टार्ट करना है हमेशा, कहाँ से करना है अपने को, राइट से लेफ्ट की तरफ। तो ये हो जाएगा जीरो, फिर एक, फिर दो और ये तीसरे स्थान पर है। जीरो से स्टार्ट करना है, जीरो एक दो और तीन। और वापस जैसे मैंने पहले बताया ये एक है, इसको दो की घात जीरो से गुणा किया, फिर प्लस ये एक है, इसको दो की घात एक से गुणा किया, फिर प्लस का निशान, ये जीरो है, इसको दो की घात दो से गुणा किया, फिर प्लस का निशान, ये एक है, इसको दो की घात तीन से गुणा करेंगे। फिर क्या करेंगे, इन सब की जो वैल्यू आती है उसको जोड़ेंगे। जोड़ने पर हमको जो मान प्राप्त होता है वो अपना कैलकुलेट करने पर इसका मान आ जाएगा आठ प्लस दो प्लस एक, जो जीरो से गुणा होगा उनको आपको छोड़ देना है। तो आठ और दो दस और एक ग्यारह, यानी वन जीरो वन वन का जो binary डिजिट है इसकी Decimal में इसका मान आपको कितना मिलेगा, ग्यारह। इसकी एक ये इसका सेकंड मेथड देखते हैं। One zero one one binary के अंदर वैल्यू दे रखी है, उसको आपको Decimal में कन्वर्ट करना है। तो पहले ये मान लिख दो वापस जो आपको क्वेश्चन में दे रखा है वन ज़ीरो वन वन। अब इसको वापस स्टार्ट करना है, एक, एक का डबल दो, दो का डबल चार और चार का डबल आठ। जहाँ पर पे जीरो आ रहा है वो वाली आपको डिजिट छोड़ देनी है। तो जीरो कहाँ पर आ रहा है, चार के पास आ रहा है, तो इस चार को हम छोड़ देंगे। जहाँ पर वन वन है उन्हीं को आप जोड़ते रहो। तो वन कहाँ पे आया, एक तो इसके आठ के नीचे है, एक दो के ऊपर है और एक एक के ऊपर आया हुआ है। तो आठ और दो दस, दस और एक ग्यारह, यानी वन ज़ीरो वन वन जो binary में दे रखी है इसकी Decimal में इसकी वैल्यू कितनी मिल जाएगी आपको, ग्यारह। क्वेश्चन नंबर एग्जाम्पल इसका तीन और देखते हैं जिससे आपको अच्छी तरह से पूरा समझ में आ जाएगा। Binary संख्या आपको दे रखी है one zero one one zero one, उसको आपको Decimal में कन्वर्ट करना है। तो पहले फर्स्ट मेथड बता देते हैं कि ये जो आपको दे रखी संख्या उसको लिख दो one zero one one zero one. इसकी प्लेसमेंट वैल्यू कहाँ से लिखना है आपको, राइट से लेफ्ट की तरफ। तो जीरो एक दो तीन चार और पाँच इसकी प्लेसमेंट वैल्यू हमने लगा दी। अब इसको क्या करना है, दो की घात जीरो से स्टार्ट करके इनको साथ में गुणा करके इनको जोड़ते रहेंगे। तो पहला ये लिया एक इंटू दो की घात जीरो, फिर प्लस का निशान, जीरो इंटू दो की घात एक प्लस एक इंटू दो की घात दो प्लस एक इंटू दो की घात तीन प्लस जीरो इंटू दो की घात चार प्लस एक इंटू दो की घात पाँच। और जो संख्या जीरो से गुणा हो रही है उनको आप छोड़ दो। अब दो की घात जीरो का मतलब क्या होता है, एक होगा, तो इसकी जगह पे क्या आ जाएगा एक। यहाँ पे इसको जीरो से, जीरो से गुणा कर रहे हैं तो इसका मतलब ये पूरी संख्या क्या हो गई आपकी जीरो। दो की घात दो किसके बराबर होगी, चार के बराबर, और इसको एक से गुणा किया तो वापस चार आ जाएगा। दो की घात तीन किसके बराबर होती है, आठ के बराबर। आठ को वापस एक से गुणा किया तो कितना आ गया आठ। दो की घात चार होती है वो किसके बराबर हो जाती है, सोलह, और सोलह को वापस जीरो से गुणा किया तो क्या आ गया जीरो। अब दो की घात पाँच बत्तीस के बराबर होती है और बत्तीस को एक से गुणा किया तो क्या आ गया वापस आपके बत्तीस, और इन सबको आपस में जोड़ दिया तो बत्तीस और आठ चालीस, चालीस और चौवालीस और एक पैंतालीस, यानी one zero one one zero one जो आपको binary में दे रखी है इसमें Decimal की इसको वैल्यू होगी वो कितनी आ जाएगी आपके फोर्टी फाइव यानी पैंतालीस। सेकंड मेथड देखते हैं इसका। वापस क्वेश्चन लिख दिया मैंने one zero one one zero one, ये संख्या लिख दी। अब आप इसको वापस यहाँ से स्टार्ट हो जाओ, वापस कहाँ से, राइट से लेफ्ट की तरफ, इधर से एक, एक का डबल दो, दो का चार, चार का आठ, आठ का सोलह और सोलह का बत्तीस कर दिया हमने। क्या कर दिया? बत्तीस लिख दिया। अब जहाँ जहाँ पे जीरो आया है उसको आप छोड़ दो, तो जीरो कहाँ पे आया? एक तो सोलह पे आया है और जीरो एक कहाँ पे आया आपको? दो पे आया है, तो इन दोनों को आपको नहीं काउंट करना है। तो बत्तीस और आठ कितने हो गए? चालीस, चालीस और चार चौवालीस और एक पैंतालीस, यानी one zero one one zero one जो आपको binary में दे रखी है उसका Decimal में इसकी वैल्यू आपको कितनी मिलेगी? पैंतालीस। तो ये आपका कन्वर्जन होगा कौन सा? Binary को Decimal में कन्वर्ट करना। अब अगला है दशमलव में दी गई संख्या को हल करना। यदि आपको binary की संख्या दशमलव में दे रखी हो और उसको Decimal में सॉल्व करने के लिए उसका मान पूछ रहे हैं तो किस प्रकार से सॉल्व करेंगे अब उसको देखते हैं। इसमें Decimal बिंदु से दाईं ओर बढ़ते हुए उन स्थानों की प्लेस वैल्यू लिखते हैं और यह मान एक बटा दो, एक बटा चार और एक बटा आठ होंगे। इसके बाद के अंक और प्लेस वैल्यू को आपस में गुणा करके सभी का योग करने पर Decimal अंक प्राप्त हो जाता है। इसका एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल देखो, zero point one zero one ये आपको किसमें दे रखा है? Binary के अंदर दशमलव की संख्या दे रखी है, उसको आपको Decimal में इसकी वैल्यू आपको निकालनी है। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे? तो ये मान लिख दिया पहले आपने क्वेश्चन के अनुसार वन जीरो वन। अब इसमें क्या लिखा हुआ है? दाईं ओर बढ़ते हुए, यानी इसमें लेफ्ट से राइट की तरफ इसकी वैल्यू को अपन लिखेंगे। तो यहाँ पे लिख देंगे अपन एक बटा दो, जीरो के नीचे लिखेंगे एक बटा चार और एक के नीचे लिखेंगे अपन एक बटा आठ। अब क्या करेंगे? एक है, एक इंटू एक बटा दो प्लस जीरो इंटू एक बटा चार प्लस एक इंटू एक बटा आठ। अब इसको सॉल्व करेंगे। एक बटा दो का मतलब क्या होता है? जीरो पॉइंट फाइव, तो one into zero point five plus zero into कोई भी राशि को जीरो से गुणा करने पर इसका मान क्या हो जाएगा? जीरो। ठीक है, फिर one into one upon eight, तो वन अपॉन एट का जो वैल्यू होती है वो होती है zero point one two five. इसको सॉल्व कर लेते हैं आगे, तो ये आ जाएगा आपके zero point five plus zero point one two five, इन दोनों को जोड़ा तो इसका मान आ गया zero point six two five. तो यदि आपको binary के अंदर डिजिट जी पॉइंटों के अंदर दे रखी है, दशमलव संख्या में दे रखी है, तो इसका मान आ जाएगा आपका zero point one zero one, जो binary में आपको मान दे रखा है इसमें इसका Decimal के अंदर इसकी वैल्यू आ जाएगी zero point six two five. Question number दो, Zero point one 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 ये आपको एक binary डिजिट दशमलव के अंदर दे रखी है, उसको Decimal में इसकी वैल्यू आपको निकालनी है। वापस इसके अंदर ये जो आपको Decimal की वैल्यू दे रखी है उसको लिख दो आप, पॉइंट से इसका कोई मतलब नहीं है, वन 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 लिख दिया। अब इसको आपको कहाँ से लिखना है, लेफ्ट से राइट की तरफ लिखना है, तो एक बटा दो, एक बटा चार और एक बटा आठ। अब क्या करेंगे, इनको एक इनके साथ इनके गुणा कर देंगे। तो यहाँ पे एक दे रखा है तो एक इंटू एक बटा दो प्लस वापस एक इंटू एक बटा चार प्लस एक इंटू एक बटा आठ। अब एक बटा दो का मतलब क्या होता है, जीरो पॉइंट पाँच प्लस एक बटा चार का मतलब क्या होता है, जीरो पॉइंट टू फाइव और एक बटा आठ का मतलब क्या होता है, zero point one two five. और इनको एक एक से गुणा कर रहे हैं तो वापस हमको यही राशि हमको मिलेगी। तो zero point five plus zero point two five plus zero point one two five, इन सबको जोड़ने पर जो हमारा आंसर होगा वो हो जाएगा zero point eight seven five. यानी जो आपको क्वेश्चन दे रखा था zero point one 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 जो binary में संख्या दे रखी है इसका Decimal में हमको वैल्यू क्या प्राप्त हो गई, zero point eight seven five. एक क्वेश्चन और सॉल्व करते हैं जिसमें आपको दोनों संख्या दशमलव और बिना दशमलव से पहले वाली इन दोनों का अगर आपको कंबाइन दे दे तो आप इसको कैसे सॉल्व करोगे। तो एक क्वेश्चन आपको दिया हुआ है one one zero point one zero one binary के अंदर संख्या दे रखी है, उसको आपको Decimal में कन्वर्ट करना है। तो पहले आप लिख दो वन वन जीरो, फिर पॉइंट लगाया वन जीरो वन। अब इसमें क्या करना है आपको, पहले इस साइड को करते हैं अपन, एक, एक का डबल दो, दो का डबल चार। बस आपको इसको यही याद रखना है कि इसके अंदर आपको राइट से लेफ्ट की तरफ चलना है। एक, एक का डबल दो, दो का डबल चार, और इस साइड के जो भी दशमलव के बाद वाली होगी उसको आपको लेफ्ट से राइट की तरफ चलना है। इसमें क्या लिख देंगे अपन, एक बटा दो, एक बटा चार और एक बटा आठ। अब इसको सॉल्व किया, जो जीरो है उसको हम छोड़ देंगे, तो ये कितना हो गया चार और दो कितना हो गया छः, और प्लस एक बटा दो, एक बटा दो का मतलब क्या होता है पॉइंट पाँच, प्लस ये जीरो है तो इसको छोड़ दो और ये एक है तो एक बटा आठ का मतलब क्या होता है zero point one two five, और इन तीनों को आपस में जोड़ने पर हमको जो वैल्यू प्राप्त होती है वो हो जाएगी six point six two five. इसका मतलब one one zero point one zero one जो आपको एक binary संख्या दे रखी है उसका Decimal में कन्वर्ट करने पर जो वैल्यू हमको प्राप्त हुई है उसका मान होगा six point six two five. तो आज की क्लास में मैंने आपको Number system के कन्वर्जन के बारे में बताया है कि binary को Decimal में और Decimal को binary में किस प्रकार से कन्वर्ट करते हैं। नेक्स्ट क्लास के अंदर आपको लॉजिक गेट्स के बारे में और इसके एमसीक्यूज क्वेश्चंस को सॉल्व कराएंगे। वो आपकी आज की क्लास यहीं पे समाप्त करती हूँ। तो जो भी ये वीडियो को देख रहे हैं उसको लाइक करो और आगे इसको सब्सक्राइब भी करो। सब्सक्राइब करोगे और तो आपको क्या होगा, जो भी मैं वीडियो डालूंगी आपको नोटिफिकेशन में आपको प्राप्त होता रहेगा। और अपने जो फ्रेंड्स हैं जो ITI कर रहे हैं तो उनको भी ये वीडियो आगे से आगे आप शेयर करो। लाइक के साथ साथ सब्सक्राइब भी करना नहीं भूलें। तो आज की क्लास यहीं पे समाप्त करते हैं। Thank you.